चुनाव में तीन पक्ष होते हैं, एक आपका समर्थक, दूसरा आपका विरोधी और तीसरा हवा देखकर अपना रुख बदलता है। जी हां दोस्तों, मैं R.D. Bharti और आप देख रहे हैं Bihari Sultan. उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव का विश्लेषण, किसकी सरकार बनने वाली है, कौन आगे जा रहा है, कितना आगे जा रहा है, तमाम बातों को लेकर हम प्रस्तुत होते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, Video अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। ये आपका अपना चैनल है, बहुजन समाज डिप्रेस क्लास की हम आवाज है और हम आपको बता रहे हैं उत्तर प्रदेश में आने वाली सरकार, लोगों की जो चर्चा है कि बसपा की बनने वाली है, और इसमें केवल आम जनता ही नहीं, राजनीतिक दल के कार्यकर्ता, नेता भी उलझ गए। नहीं तो आपको मैं बता दूं कि उत्तर प्रदेश में पूर्वांचल में एक जिला है गाजीपुर, और गाजीपुर में जखनिया सीट से विजय कुमार बसपा के टिकट पर नामांकन कर रहे हैं, जबकि वो सपा के घोषित प्रत्याशी थे। यानी पूर्वांचल में सपा का अच्छा बोलबाला था और उनके कार्यकर्ता, उनके जो प्रत्याशी हैं, भाग भाग कर बसपा से अपना नामांकन कर रहे हैं और बसपा की तरफ हवा बह चुकी है। और तो और बसपा के महासचिव, राष्ट्रीय महासचिव Satish Chandra Mishra जी ने ऐलान कर दिया, घोषित कर दिया कि 10 मार्च को हाथी लखनऊ आ रही है। और बहुत सारे वरिष्ठ पत्रकार, न्यूज जर्नलिस्ट ने विश्लेषण करना शुरू कर दिया कि बसपा अगर कमजोर तो भाजपा की सरकार बन रही है और बसपा मजबूत तो त्रिशंकु सरकार बन रही है। ऐसा उनका विश्लेषण है। वो अपने जो नेशनल टीवी के ऊपर आकर अपना पक्ष रखते हैं और वो ये कहते हैं, वाल्मीकि समाज, दलित समाज, डिप्रेस क्लास, ओबीसी में जो अति पिछड़ा है, अगर वह भाजपा को नहीं वोट करते तो वो बसपा को करेंगे, ये मत समझिए कि वो सपा में चले जाएंगे। ऐसा उनका अपना ओपिनियन है। बहन मायावती जी उन तमाम मुद्दे को छू रही है जो उत्तर प्रदेश की जनता को लंबे समय से मांग है, पुराना पेंशन बहाल करो। मैं आपको बता दूं, सन 2000 के बाद जितनी भी नौकरियां मिली है लोगों को, उनमें पेंशन नहीं है, क्योंकि वो बिल्कुल प्राइवेट जॉब की तरह है और पुराने समय में रिटायर होने के बाद पेंशन भी मिलती थी। बहन मायावती जी ने कहा कि जब सरकारी नौकरी है तो जाहिर सी बात है लोग सरकारी नौकरी इसी लालच में पकड़ते हैं ताकि उनको पेंशन मिलता रहे। अगर बसपा की सरकार बनती है तो पुराना पेंशन हम बहाल कर देंगे। और रही बात ये ये तरह तरह के मुद्दे लेकर आ रहे हैं भाजपा वाले। अनुच्छेद 30 को ये खत्म करना चाहते हैं। अनुच्छेद 30 जो संविधान का है उसमें दिया गया है कि जो अल्पसंख्यक समुदाय है उनके इंस्टीट्यूशन, उनके जो है एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन, जो धार्मिक इंस्टीट्यूशन है, सरकार उसके ऊपर एड करेगी, उसको सहायता देगी। और भाजपा नहीं चाहती कि अल्पसंख्यक इस देश में मजबूत हो, उनके कोई भी इंस्टीट्यूशन या संगठन मजबूत हो। ये भाजपा नहीं चाहती है और चाहती है कि संविधान के अनुच्छेद तीस ए को खत्म कर दिया जाए। और इसके ऊपर कड़ा ऐतराज, विरोध सब जगह हो रहा है। रही बात ये, उत्तर प्रदेश विधानसभा का चुनाव करीब करीब 2024 का लोकसभा चुनाव तय करने जा रहा है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश का दो चरण का चुनाव हो गया। इससे साफ साफ समझ में आने लग गया कि मैंडेट किधर जा रही है, मत किधर जा रहा है, आम जनता का मूड किधर है। अति पिछड़ा, पिछड़ा वर्ग, अल्पसंख्यक यानी मुसलमान और जो कमजोर वर्ग के लोग हैं, डिप्रेस क्लास, दलित वर्ग, सब के सब भाजपा के खिलाफ जा रहे हैं। तो फिर जा कहां रहे हैं, सपा में अथवा बसपा में? ये मूल प्रश्न है और इसी प्रश्न को लेकर टीवी मीडिया वाले बैठ जाते हैं कि सपा मजबूत या बसपा मजबूत। तो मैं आपको इसके बारे में क्लियर कर दूं, बहुत सारी घटनाएं ऐसी हैं जिसमें सपा के शासन में अन्याय अत्याचार हुआ, महिलाओं के ऊपर दंगे भी हुए, ये अल्पसंख्यक समुदाय भूला नहीं है। आरक्षण की पर्चियां फाड़ी गई जो प्रमोशन में, और आरक्षण में केवल एससी एसटी ही नहीं आता बल्कि ओबीसी भी आता है। जो अखिलेश यादव हैं वो अपने आप को ओबीसी नेता कहते हैं, वो ये भी कहते हैं कि अल्पसंख्यक समुदाय उनके साथ है, परंतु बहुत सारे ऐसे जुल्म हुए हैं सपा के शासन में जो आम जनता गिनती करा रही है, गिनाती है, लेकिन बसपा के ऊपर ऐसा कोई दाग नहीं है। आपने दूसरे चरण में डिक्लेयर सुन लिया होगा देवबंद का ऐलान, देवबंद की जो है आम जनता की रुझान कि अल्पसंख्यक मुसलमान समुदाय किधर जा रहे हैं। रही बात ये ओबीसी में अति पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग, सब के सब बसपा के साथ जुड़ रहे हैं। और बसपा की प्रवक्ता सीमा कुशवाहा क्लियर बताती है कि सपा के शासन में महिलाएं सुरक्षित नहीं हुआ करती थी, और भाजपा में तो आपने देख ही लिया है लेटेस्ट जो चल रहा है। तो ले देकर आम जनता की जो रुझान है वो बसपा के तरफ है, और ये सपा के प्रत्याशी इस बात को भांप चुके हैं और इसलिए सपा छोड़कर बसपा ज्वाइन कर रहे हैं। वहां से नामांकन भरना अपने आप को ज्यादा सुरक्षित महसूस कर रहे हैं और इसलिए पूर्वांचल में भी सपा के बजाय बसपा की तरफ हवा बन चुकी है। और जो तीसरा पक्ष चुनाव का होता है कि हवा देखकर रुख बदलना, वह बसपा के तरफ रुख बदल लिया है। और रही बात ये, बसपा समर्थक तो उनके साथ है ही, तो ले देकर आगामी शासन जो इशारा कर रही है कि बसपा मजबूत है, वो अपने दम पर सरकार बनाएगी, भले ही टीवी मीडिया ये कहती रहे कि वो किंग मेकर बनने जा रही है। आप बने रहिए Bihari Sultan channel पर। हम फिर मिलते हैं अगले Video में, तब तक के लिए धन्यवाद।